हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और इस वीडियो के अंदर आज हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट MIUI VN के बारे में, जो कि बेस्ड है MIUI 13 के स्टेबल चाइना बिल्ड के ऊपर। और इसके अंदर आपको कैसे फीचर्स मिलते हैं, कैसी परफॉर्मेंस है, बेसिकली कैसी आपको यहाँ पर जो है गेमिंग परफॉर्मेंस मिलती है वो मैं बताता हूँ। आप चैनल को सब्सक्राइब करो अगर आप पहली बार आए हो, और प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर देना। सबसे पहले बात करेंगे अबाउट फ़ोन की। सो my device page के अंदर आपको ले चलता हूँ सीधा ऑल स्पेक्स के अंदर। सो यहाँ पे आपका प्लस टू जी बी जो शो करता है ना एक्सटेंडेड रैम या फिर जो है मेमोरी एक्सटेंशन, वो यहाँ पे अभी शो नहीं करता, पता नहीं यहाँ पे रिमूव है या फिर जो है मॉडिफिकेशन किया है, बट यहाँ से आपको ये चीज़ नहीं मिलेगी। एंड्रॉयड 12 के साथ में एंड्रॉयड सिक्योरिटी अपडेट है 2021 12 01 का, यानी कि दिसंबर 2021 से अपडेटेड है। और MIUI version आपको मिलता है MIUI VN 13.0.2, जो कि लेटेस्ट MIUI का आपको चाइना बिल्ड मिलता है ना, वही आपको लेटेस्ट स्टेबल अपडेट यहाँ पे मिल जाता है, जो कि यहाँ से पोर्टेड है। और अगर आपको मैं दिखाऊं तो पर्फ का कर्नल सेम यहाँ पे यूज़ किया है। और एक नोट दे देता हूँ, अगर आप Mi11x यूज़र हो तो आपको यहाँ पर सभी फीचर्स जो है मिसिंग मिलेंगे। जैसा अगर आप एंड्रॉयड 12 की रोम यहाँ पे फ्लैश करते हो और उसको फिक्स करने का लिंक आपको आई बटन के अंदर मिल जाएगा, आप उस वीडियो को जरूर से चेकआउट कर सकते हो। ये रोम है ना, ये आपको मिलती है MIUI के चाइना स्टेबल अपडेट के ऊपर बेस्ड। और यहाँ पे आपको क्या चीज़ें मिलती है वो सबसे पहले चेक करवाता हूँ। तो डायनेमिक आपको यहाँ पे विजेट्स देखने को मिलते हैं, जिसको आप काफ़ी लोग बोलते हैं iOS वाले विजेट्स। सो वही चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी बाय डिफॉल्ट, जिसको आप जो है इंटरनेट के थ्रू एक्सेस कर सकते हो। कुछ मैंने यहाँ पे सेटअप कर रखे हैं। एंड आपको ये वाला control center by default ROM के अंदर मिल जाता है। The left side के अंदर जो है वॉल्ट है वो भी आपका डायनेमिक आपको देखने के लिए मिलेगा, जिसको आप चेक कर सकते हो। आपका जो डिवाइस है ड्यू टू चाइना रोम यहाँ पे not certified है, बट I think अगर आप रूट नहीं करते तो उसकी वजह से आपको यहाँ पर जो बैंकिंग ऐप्स है वो आपके वर्क करने लग जाएंगे। सभी तो नहीं वर्क करेंगे, but most of the banking apps यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली वर्क करने वाले हैं। नेक्स्ट अगर बात करें DRM info के अंदर आपको यहाँ पर जो है वाइड वन एल वन भी देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आप चेक कर सकते हो। एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करेंगे तो वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर आपको सुपर लाइव वॉलपेपर सिर्फ और सिर्फ एक अब जो है डाउनलोडेड मिल जाता है, बाकी आपको यहाँ पे डाउनलोड करने पड़ेंगे और उसको भी अपडेट करना पड़ेगा। बाकी ये MIUI 13 वाले आपको वॉलपेपर्स यहाँ पे इंक्लूडेड मिल जाते हैं। And always on and lock screen के अंदर आपको ऑलवेज ऑन वर्किंग मिल जाता है। उसके साथ में नीचे अगर आओगे ना, नोटिफिकेशन व्यू का एक सेक्शन मिलता है, जिसके अंदर expand top notification, unread message और रिप्लाई टू अ मैसेज के एक्स्ट्रा ऑप्शंस आपको मिलते हैं। डिस्प्ले के अंदर ऑलमोस्ट सभी चीजें आपको वर्किंग मिल जाते हैं, like anti flicker mode, but इसका आपको Mi11x के ऊपर जो है जो वर्क अराउंड है वो ट्राई करना पड़ेगा। कलर स्कीम है, रिफ्रेश रेट आपको मैं दिखा देता हूँ, 90 का कोई ऑप्शन नहीं मिलता। ए आई इमेज इंजन है और एक ऑप्शन मिलता है डिसेबल फॉन्ट Mi 11 Pro, तो ये भी आपको यहाँ पे इंक्लूडेड मिलेगा। और अगर आप जाते हो नोटिफिकेशंस एंड कंट्रोल सेंटर के अंदर, तो कंट्रोल सेंटर मैंने जैसे बताया कि आपका न्यू अपडेटेड मिलता है बाय डिफॉल्ट। स्टेटस बार का सेक्शन है, यहाँ पे नंबर ऑफ नोटिफिकेशन आइकॉन्स को आप इनेबल कर सकते हो। कलर्ड नोटिफिकेशन आइकॉन्स का ऑप्शन आपको एक्स्ट्रा के अंदर मिलता है। और ये नेटवर्क टाइप्स है जिसको आप इनेबल कर सकते हो।
Then weather का ऑप्शन है जिसको आप शो कर सकते हो, जो कि आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और ये सब चीज़ें आपको बाय डिफॉल्ट MIUI VN की ओर से मिलती हैं। एंड फर्दर अगर आप कंट्रोल सेंटर स्टाइल के अंदर आते हो ना तो यहाँ पे डिसेबल कार्ड्स का ऑप्शन मिलता है, जो कि अभी यूजलेस हो चुका है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे इसको ऑफ भी कर देते हो तो, तो भी आपको सिमिलर लेआउट मिलेगा। ये जो है ग्लोबल वाला जो आपका कंट्रोल सेंटर है उसको इनेबल करता है बेसिकली। तो अगर आप चाहते हो तो इसको ट्राई कर सकते हो, बट ये अभी यूजलेस हो चुका है। बाकी बैटरी वाले सेक्शन के अंदर तीनों प्रोफाइल्स हैं, सेव बैटरी, बैलेंस्ड और परफॉर्मेंस। ऑप्टिमाइज्ड चार्जिंग है। उसके बाद में आपको बैटरी हेल्थ यहाँ पे शो नहीं करता, बट टेम्परेचर और चार्ज जो टाइम है वो आपको यहाँ पर चेक कर सकते हो। और रिसेंट्स के अंदर आप जैसे जाते हो थोड़ा टाइम ज़्यादा अगर आप यहाँ पे सब सेटिंग को ओपन करते हो तो आपकी जो सेटिंग्स है रीस्टार्ट होती हैं और ये बग आपको MIUI के ओर से ही देखने को मिलता है। रीजन का ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है, मेमोरी एक्सटेंशन है, बट अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पे आपको जो आइकॉन्स है वो अपडेटेड मिल जाते हैं क्योंकि एक मॉडेड रोम है। और यहाँ पे अगर आप चेक होगे, चेक करोगे ना गेम टर्बो वाले सेक्शन के अंदर भी जो आइकॉन्स है वो अपडेटेड है। वीडियो टूल बॉक्स आपको मिल जाता है जो कि साइड बार आगे आपको देखने के लिए मिलेगा। ये MIUI lab है, ये लाइट मोड मिलता है और फ्लोटिंग विंडो वगैरह सब कुछ सेम आपको बाकी देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएगा। बेसिकली मैं बात करूंगा स्मूथनेस की, वो आपको कैसी मिलती है। तो सबसे पहले ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग एनिमेशन आप देख सकते हो, काफ़ी स्मूथ रोम मिलती है। Because ये जो रोम है ये आपको बेस्ड मिल जाते हैं MIUI के चाइना रोम के ऊपर बेस्ड। और यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सभी चीज़ें मिल जाती हैं, छोटी छोटी चीज़ें जो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि कैसे वर्क कर रही हैं। सो आप देख सकते हो कुछ ऐसी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, कुछ ऐसे एनिमेशंस आपको बेसिकली मिल जाते हैं। एंड जो एनिमेशन है ना वो रियली में वन ट्वेंटी हर्ट्ज के ऊपर काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस आपको मिलते हैं। एंड सेम चीज़ अगर आप 60 हर्ट्ज के ऊपर भी ट्राई करोगे ना तो वहाँ पर भी आपको कोई इशू नहीं आएगा। सो रोम सुपर स्मूथ है, कोई लैग कोई इशू आपको नहीं आने वाला। बट समटाइम्स जब ऐसे आप यहाँ पे कैमरा एप्लीकेशन वगैरह ओपन कर लेते हो ना साथ में, तो आपको लैग फील होगा। समटाइम्स कुछ एप्लीकेशंस आपके रीस्टार्ट भी हो सकते हैं, बट ओवरऑल जो रैम मैनेजमेंट है वो काफ़ी एक्सीलेंट आपको यहाँ पे मिल जाता है, इसके रिगार्डिंग इशू नहीं आएगा। एंड जो स्मूथनेस है वो भी काफ़ी वेल बैलेंस्ड या फिर वेल ऑप्टिमाइज्ड आपको मिल जाती है। बट अगर आप यहाँ पे चेक करना चाहते हो ना, जो लॉन्चर है वो आपको यहाँ पे अल्फा स्टेज का मिल जाता है। इसके अंदर यही फीचर्स आपको मिल जाते हैं, ग्लोबल आइकन एनिमेशन वाले, अरेंज आइटम्स वाले, और सुजेशन आपको मिल जाता है। माइनस वन स्क्रीन है जिसके अंदर एवॉल्ट ऐप इनेबल कर सकते हो, गूगल डिस्कवर आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो सभी चीज़ें ऑलमोस्ट सेम है। एंड यहाँ पे एक चीज़ आपको android 12 की मिल जाती है, वो है यहाँ पे जो प्राइवेसी इंडिकेटर, वो आप यहाँ पे ऊपर चेक कर सकते हो, वो आपको मिलता है। बट ये वाली चीज़ मिसिंग थी MIUI twelve point, MIUI 13 के लेटेस्ट अपडेट के ऊपर। जो वीडियोज़ है आप यहाँ पर फोर के थर्टी एफ पी एस के ऊपर रिकॉर्ड कर सकते हो। सेटिंग के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे एंटी बेंडिंग मोड वगैरह मिल जाता है। उसके बाद में आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिलते हैं ऑटो स्टार्ट वाले, प्रिजर्व सेटिंग्स, तो बाकी सेम है, 48 मेगापिक्सल वर्किंग है और पोर्ट्रेट भी यूज़ कर सकते हो। अब परफॉर्मेंस के ऊपर आते हैं, ये आपको गीक बेंच 5 के स्कोर्स मिलते हैं और सीपीयू थ्रॉटलिंग और गीक बेंच दोनों को डिटेक्ट करने के लिए मैंने गेम टर्बो को परफॉर्मेंस मोड के ऊपर सेटअप किया है।
अदरवाइज आपको जो क्लॉक स्पीड मिलती है वो यहाँ पे कम देखने के लिए मिलेगी, एग्जैक्ट आपको नहीं शो करती। तो मैंने उन दोनों को यहाँ पे इनेबल कर रखा था। सो ये स्कोर्स आपको गेम टर्बो के साथ में मिलते हैं और ये सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ है जिसके अंदर बिल्कुल भी सीपीयू थ्रॉटल नहीं करता। एंड इसके साथ में जो आपको मैक्सिमम जीआईपीएस मिलते हैं टू लाख एट्टी थाउजेंड के आसपास, एवरेज है टू लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड के आसपास। और बैटरी कंजप्शन की बात करें तो ऑलमोस्ट आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज के ऊपर सेवन आवर प्लस यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइम मिलेगा। बाकी डिपेंड करता है, नॉर्मल यूसेज की मैं बात कर रहा हूँ, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है आप इसको यूज़ कैसे करते हो। सो बैटरी कंजप्शन काफ़ी अच्छा है, उसके साथ में चार्जिंग स्पीड के अंदर इशू नहीं आएगा। एंड एक चीज़ के अंदर इशू आएगा आपको इस रोम के अंदर, वो है गूगल ऐप्स के अंदर। सो आप जैसे ही यहाँ पे गूगल ऐप्स वगैरह को स्क्रॉल करोगे ना, यानी कि गूगल की जो भी एप्लीकेशन है इनके अंदर आपको यहाँ पर जो है स्टटरिंग फील होगी। तो ये फॉन्ट की वजह से है। अगर आप यहाँ पे कोई और कस्टम फॉन्ट मैजिस के थ्रू फ्लैश कर लेते हो ना तो आपका फिक्स हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे थीम स्टोर के थ्रू यहाँ पे अप्लाई करने की कोशिश करोगे तो वहाँ पे आपको प्रॉब्लम आ सकती है। बट ये जो चीज़ है ये मेरे को प्ले स्टोर के अंदर ही मिली है। अगर मैं आपको दिखाऊं यूट्यूब के अंदर, तो यूट्यूब के अंदर वन ट्वेंटी हर्ट्ज के ऊपर यूट्यूब वर्किंग है, आप देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। सो ये सब चीज़ें जो है मैंने आपको बताई वो मेरे के साथ यहाँ पे प्ले स्टोर के अंदर ही एग्जिस्ट कर रही है। एंड I think जो है उसके अंदर कोई वैसे बड़ी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। रही बात गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो 60 एफ पी एस के ऊपर काफ़ी कमाल की परफॉर्मेंस आपको मिल जाती है। मैंने 90 यहाँ पे इनेबल नहीं किया, सो 90 आगे वाले आपको जो है वीडियोस के अंदर मिलेगा। बट फिलहाल 60 एफ पी एस के ऊपर अगर आप एक हार्डकोर गेमर हो तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आने वाली। आप कोई भी लेवल की यहाँ पे गेमिंग कर सकते हो, आप यहाँ पे कॉम्पिटिटिव वगैरह भी खेल सकते हो। सो यहाँ पे गेमिंग के रिगार्डिंग इशू नहीं आने वाला। और आप यहाँ पे MIUI mod OG को भी ट्राई कर सकते हो अगर आप इंटरेस्टेड हो। उस रोम के अंदर भी काफ़ी तगड़ी ऑप्टिमाइजेशन है, वो फुली डीब्लोटेड मिलती है एंड इससे काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट रोम आपको मिलती है। इसका साइज ऑलमोस्ट चार जी बी के आसपास है, बट उस रोम का जो साइज़ है वो टू पॉइंट फाइव जी बी के ही आसपास मिलता है। तो आप सोच सकते हो कितनी डीब्लोटेड रोम होगी एंड वो रोम भी काफ़ी अच्छी है। अगर आप चेक करना चाहते हो उसका रिव्यू आई बटन के अंदर है। बाकी इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आप सब्सक्राइब जरूर से कर देना और मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।